Hello everyone, welcome back to the channel. So यहाँ आप स्क्रीन पर देख ही रहे हैं इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स के करंट अफेयर्स हम देखने वाले हैं जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक के। स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 किसने अपना मेडन पहला ग्रैंड स्लैम जीता है वुमेन प्लेयर ने? तो ये है एरिना सबेलेंका, बेलारूस की हैं, एलेना रिबेकिना को हरा कर ये जीती हैं। फिर men's singles title Australia Open में जीता है नोवाक जोकोविच ने, ग्रीस के स्टेफेनोस सित्सिपास को हराकर। First edition of ICC T twenty under nineteen women world cup India ने जीता after beating England. South Africa में ये वर्ल्ड कप हुआ था। प्लेयर ऑफ द सीरीज इसमें ग्रेस स्क्रिवेंस थी। मोस्ट रन बनाए श्वेता सहरावत ने, मोस्ट विकेट्स लिए मैगी क्लार्क ने। न्यूजीलैंड ने रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है Debbie H medal to honour women cricketers. ठीक है, किसने? न्यूजीलैंड ने। आसिफ बने हैं पहले Nepali cricketer to win the ICC spirit of cricket. Marco Jansen South Africa के हैं, इन्हें ICC men's emerging cricketer of the year 2022 का खिताब दिया गया है। इंडिया ओपन बैडमिंटन का टाइटल जीता है कुनलुवत वितित्सर ने, थाईलैंड के प्लेयर हैं, डेनमार्क के विक्टर एक्सेल्सन को हराकर ये जीते। आन सेयंग कोरियन प्लेयर हैं, इन्होंने वुमेन्स सिंगल्स का टाइटल जीता है अकाने यामागुची को हराकर। थॉमस कप 2022 जीता है इंडिया की मेंस टीम ने पहली बार। उबर कप ये विमेन कैटेगरी से संबंधित है, ये जीता है साउथ कोरिया ने चाइना को हराकर। ICC men's T twenty cricketer of the year 2022 Surya Kumar Yadav थे। ICC men's cricketer of the year Babar Azam, ICC men's ODI cricketer of the year Babar Azam, ICC men's test cricketer of the year Ben Stokes England के। ICC umpire of the year किसको मिला? एम्पायर ऑफ द ईयर को जो अवार्ड मिलता है उसे डेविड शेफर्ड अवार्ड बोलते हैं। ये मिला रिचर्ड इलिंगवर्थ को, इंग्लैंड के हैं। 2023 वुमेन्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप कहाँ पर होगी? दिल्ली में होगी। क्या हो चुकी है मार्च में। हाशिम अमला ने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है, ये साउथ अफ्रीका के प्लेयर हैं। राशिद खान फास्टेस्ट बॉलर बने हैं to take 500 wickets in 371 T twenty cricket. India के seventy ninth grand master Pranesh M हैं तमिलनाडु के। First ever A B B F I A Formula E world championship race Bharat में हुई, हैदराबाद में। उड़ीसा के सीएम के द्वारा इनॉग्रेट किया गया state of the art hockey stadium in Rourkela. 2023 में fifteenth men's F I H hockey world cup Kalinga stadium Bhubaneswar और Birsa Munda international hockey stadium Rourkela में देखने को मिला। ठीक है, बेसिकली ओडिशा में, और यहीं पर state of the art hockey stadium inaugurate किया गया। योनेक्स सनराइज इंडिया 2023 नई दिल्ली में हुआ। विमेंस आईपीएल डब्ल्यूपीएल जो है उसके मीडिया राइट्स किसके पास हैं? वायकॉम 18 के पास। Spanish super cup for fourteenth time Barcelona ने जीता है। Youngest player to score a double century in ODI Shubman Gill हैं और फिफ्थ इंडियन बैटर हैं ऐसा करने वाले। न्यूजीलैंड के अगेंस्ट इन्होंने 208 रन बनाए थे।
Who is the ICC men's player of the month for December 2022? दिसंबर 2022 के लिए ये हैं हैरी ब्रुक। ऑस्ट्रेलिया की Ashleigh Gardner ICC women's player of the month award इनको दिसंबर 2022 में मिला था। दीप्ति शर्मा पहली इंडियन क्रिकेटर हैं to notch 100 wickets in T twenty international. Harmanpreet Kaur ने ओवरटुक किया है रोहित शर्मा को to become the most capped player in T twenty internationals. Mithali Raj 2021 में पहली महिला क्रिकेटर बनी थी from the country and only the second overall to score 10,000 international runs. फिर इसके अलावा मिथाली राज की बात ही हो रही है अगेन, पहली महिला है on only and only the third cricketer ever to appear at 6 ICC women's cricket world cups. ICC women's cricketer of the year 2022 Nat Sciver थी इंग्लैंड की। ICC emerging women's cricketer of the year Renuka Singh. Smriti Mandhana WPL 2023 के लिए मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर रही थी। Which of which of the following defeated Bengal to win its second Ranji Trophy title 2023? तो ये जीती है सौराष्ट्र ने। Which player broke the world record for smashing most sixes in test cricket? ये है Ben Stokes. Women's Premier League 2023 की स्पॉन्सर कौन सी कंपनी है? ये है टाटा। तिलोत्तमा सेन, इन्होंने कौन सा मेडल जीता है in women's 10 metre air rifle? तो ये ब्रॉन्ज मेडल जीता है इन्होंने ISSF world cup at Cairo in Egypt. Argentina open title 2023 Carlos Alcaraz ने जीता है। All India taekwondo championship Anurag Thakur के द्वारा इनॉग्रेट की गई नई दिल्ली में। अक्षदीप सिंह, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है in the 20 kilometre event of the men's national open race walking championship. Women's Premier League team RCB ने अपने मेंटर के तौर पर किसे अपॉइंट किया है? ये हैं सानिया मिर्ज़ा। स्मृति मंधाना ये बनी है मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर, ये हमने देख लिया, मुंबई इंडियंस की तरफ से ये खेलती हैं। Who are the highest paid athletes with total earnings of 130 million dollar in 2021-22? Lionel Messi इसका आंसर है। फर्स्ट हैदराबाद ई प्रिक्स 2023 किसने जीता? जीन एरिक वर्गने ने। इयन मॉर्गन ने अभी अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है, इंग्लैंड के प्लेयर हैं ये। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022-23 का टाइटल जीता है महाराष्ट्र ने, 56 gold, 55 silver, 50 bronze medals के साथ में। ICC player of the month for January 2023 Shubman Gill बने हैं और ICC women's player of the month January 2023 के लिए, अ, ग्रे-, ग्रेस स्क्रिवेंस हैं। फिफ्टींथ हॉकी वर्ल्ड कप 2023 जर्मनी जीता है बेल्जियम को हराकर। उड़ीसा में ये हुआ था, हमने पहले भी देखा है ये। IC, ICC T twenty women's world cup South Africa में हुआ फरवरी 2023 में। आरोन फिंच ने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया, ये ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं। आइस हॉकी चैंपियनशिप आईटीबीपी के द्वारा जीती गई। जिमना दीपा कर्माकर जिम्नास्ट हैं, इन पर 21 महीने का बैन लगाया गया है क्योंकि डोपिंग टेस्ट में ये फेल हुई थी, जो कि कंडक्ट किया गया था by international testing agency. Indian pacer Joginder Sharma, इन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस किया क्रिकेट में, क्रिकेट के प्लेयर हैं। जागरेब ओपन 2023 में अमन सहरावत ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, रेसलर हैं ये। Third edition of Khelo India winter games Gulmarg में हुआ। फुटबॉल एशिया कप 2027 सऊदी अरबिया में होगा। सात्विक साईराज रंकी रेड्डी, चिराग शेट्टी दोनों प्लेयर्स को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड मिला है और इन्होंने Swiss open super series 300 badminton tournament जीता था। इसके अलावा 2022 का कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल इन दोनों के द्वारा जीता गया। निखत जरीन, लवलीना बोरगोहेन, इन दोनों ने विमेंस बॉक्सिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। सर्जियो पेरेज ने सऊदी अरबिया ग्रैंड प्रिक्स जीता 2023 का। पंकज आडवाणी स्नूकर हैं, इन्होंने एशियन बिलियर्ड्स टाइटल जीता। तस्नीम मीर और लक्ष्य सेन दोनों कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित हैं? बैडमिंटन से। स्पोर्ट्स और यूथ अफेयर्स मिनिस्टर हमारे फिलहाल हैं अनुराग ठाकुर। खेलो इंडिया 10 का दम इवेंट मार्च में देखने को मिला 2023 में। Khelo India youth games fifth edition था इसका, भोपाल में हुआ। मैस्कॉट था इसका Asha the cheetah. Cycling event Delhi में हुआ, बाकी सारे इवेंट भोपाल में देखने को मिले। Indian weightlifters Dhanush Loganathan and Joshna Sabar, इन दोनों ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है in their respective categories at the IWF world youth championship. और ये चैंपियनशिप हुई अल्बानिया में। रानी रामपाल हॉकी से रिलेटेड हैं और इनके नाम पर रिसेंटली एक स्टेडियम का नाम रखा गया है। रायबरेली में इस स्टेडियम को बनाया जाएगा। रोहन बोपन्ना बने हैं oldest tennis player to win ATP Masters 1000 title. Asian billiards title जीता है पंकज आडवाणी ने और एशियन खो खो चैंपियनशिप में मेन एंड विमेन दोनों ही टाइटल्स जीते हैं भारत ने। Which player bagged the first gold medal of the ISSF World World Cup shooting championship in the men's ten metre air pistol category? यह है सरबजोत सिंह। अभिनव बिंद्रा पहले इंडियन थे जिन्होंने इंडिविजुअल ओलंपिक गोल्ड जीता था 2008 में। इंडियन टीम के स्टार हॉकी प्लेयर है रानी रामपाल, इन्होंने ये बनी है पहली महिला in the sport to have a stadium named after her. हम देख चुके हैं रायबरेली में, हम देख चुके हैं ये रायबरेली में। Who won the singles title in the Indian Wells championship, इसमें कार्लोस अल्काराज ने जीता है। दुबई टेनिस चैंपियनशिप जीती है डेनिल मेदवेदेव ने। विराट कोहली ने ब्रायन लारा को सरपास किया है to become the second highest scorer against Australia in international cricket. Prithviraj Tondaiman ये इंडिया के ट्रैप शूटर हैं, इन्होंने दोहा में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। फिर नेक्स्ट आता है ICC women's T twenty world cup 2023 का टाइटल ऑस्ट्रेलिया ने जीता है साउथ अफ्रीका को हराकर फाइनल में। Player of the series Ashleigh Gardner, player of the match Beth Mooney हैं। WPL women's premier league का टाइटल मुंबई इंडियंस ने जीता है दिल्ली को हराकर। इसमें ऑरेंज कैप मेग लेनिन को मिली, पर्पल कैप हेले मैथ्यूज को मिली।
संतोष ट्रॉफी जीती है कर्नाटका ने मेघालय को हराकर। वुमेन्स बैक बॉक्सिंग चैंपियनशिप की स्पॉन्सर कंपनी है Mahindra automotive. Player of the year award by the Asian chess federation D Gukesh को दिया गया है। First grand master of India Viswanathan Anand थे, तमिलनाडु से हैं, 1988 में ये बने थे हमारे grand master. Eighty first grand master Sayantan Das बने हैं, वेस्ट बंगाल के हैं। फिर Koneru Humpy was the first Indian women to win grand masters title at the eighth ever female grand master. Which player statue will be installed at Wankhede cricket stadium? यह है Sachin Tendulkar. Best FIFA player award for the year 2022 Lionel Messi बने हैं। Seven hundred career club goal Lionel Messi ने स्कोर किया है। मध्य प्रदेश की महिला टीम ने जीता है अपना पहला नेशनल हॉकी टाइटल 2023 का। नेक्स्ट न्यू स्पोर्ट्स पॉलिसी 2023 कौन लेकर आया है? तो ये उत्तर प्रदेश के द्वारा लाई गई है। रोहन बोपन्ना इंडिया के, ऑस्ट्रेलिया की मैथ्यू एप्टन, इन दोनों के पेयर ने Qatar open international tennis tournament जीता है। सानिया मिर्ज़ा आरसीबी को मेंटर करेंगी, वुमेन्स प्रीमियर लीग की जो टीम है आरसीबी उसको। दीप्ति शर्मा पहली इंडियन क्रिकेटर हैं to notch hundred wickets in the T twenty international. जनवरी 2023 में शुभमन गिल और Grace Scrivens player of the month हैं। फरवरी 2023 के लिए हैरी ब्रुक और एशले गार्डनर थे। एशियन हॉकी फेडरेशन के द्वारा बेस्ट ऑर्गेनाइजर अवार्ड दिया गया है हॉकी इंडिया को। हॉकी इंडिया की स्थापना 2009 में हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है, प्रेसिडेंट हैं दिलीप टिर्के। नेक्स्ट आता है men's FIH hockey world cup 2026 host करेगा बेल्जियम और नेदरलैंड्स दोनों कंट्रीज मिलकर होस्ट करेंगी। हीरो सुपर कप का फाइनल जीता है ओडिशा एफसी ने बेंगलुरु को हराकर। शारजा स्टेडियम के स्टैंड का नाम रखा गया है सचिन तेंदुलकर के नाम पर। संजीता चानू रिलेटेड है वेट लिफ्टिंग से, चार साल का बैन इन पर नाडा के द्वारा लगाया गया है। रेड बुल के ड्राइवर हैं सर्जियो पेरेज, इन्होंने सऊदी अरबियन ग्रैंड प्रिक्स जीता है। संतोष ट्रॉफी 2023 की कर्नाटका ने जीती मेघालय को हराकर। Spain Masters 2023 badminton title Gregoria Mariska Tunjung ने जीता है। फोर्थ एशियन खो खो चैंपियनशिप में मेन और वुमेन दोनों ही टाइटल इंडिया ने जीते हैं, देख चुके हैं हम। Women's premier league champion Mumbai Indians Delhi को हराकर। Which Indian cricketer named among Wisden's five cricketer of the year? ये हैं हरमनप्रीत कौर। नेक्स्ट है लॉन्ग जंपर शैली सिंह, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है in the women's long jump at the Indian Grand Prix for 2023 athletics. Nitya Nitya ने गोल्ड मेडल जीता है at the Brazil para badminton international. Which swimmer won five gold medals in Malaysia swimming championship 2023? ये इंडियन स्विमर हैं वेदांत माधवन। फिर प्रियांशु राजावत, ये एक शटलर हैं और इन्होंने अपना पहला B W F world tour super 300 title जीता है। Street child cricket world cup का सेकंड एडिशन चेन्नई में होस्ट किया गया।
फिर अगला आ जाता है world chess Armageddon. Asia and Oceania division D Gukesh के द्वारा जीता गया। First female umpire to officiate men's T twenty international match Kim Cotton है। Charleston Open women's tennis tournament Ons Jabeur ने जीता है। निशा दहिया और प्रिया मलिक ये रिलेटेड है रेसलिंग से। एशियन हॉकी मेंस चैंपियनशिप पंद्रह साल बाद चेन्नई होस्ट करने वाला है। Men's F I H hockey world cup 2026 में बेल्जियम और नीदरलैंड्स होस्ट करेंगे। 2023 men's hockey world cup host किया भारत ने। चैंपियन इसमें जर्मनी था जिसका थर्ड टाइटल था। इंडियन वुमेन की पोजीशन क्या रही इन एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप? तो थर्ड पोजीशन पर इंडियन वुमेन रही, जापान पहले नंबर पर, चाइना सेकेंड नंबर पर, इंडिया थर्ड नंबर पर। Which team top the FIFA ranking for the first time in over six years? ये अर्जेंटीना की टीम है। इंडिया इसमें रैंकिंग में 101 नंबर पर है। Which country removed as host of 2023 FIFA under 17 world cup? Peru को इसकी होस्टिंग से हटा दिया गया था। 600 run marks in a simple IPL in a single IPL season for the third time Virat Kohli ने बनाए हैं। डेविड वार्नर फास्टेस्ट प्लेयर बने हैं to score 6000 run in IPL. ICC player of the month March के लिए शकीब अल हसन बांग्लादेश के और ICC women player of the month Henriette Ishimwe रही हैं रवांडा की। Shubman Gill became the youngest player in the history of men's ODIs to score a double hundred. Former Indian cricketer Salim Durrani इनकी डेथ हो गई है। Third Khelo India youth games start हुए गौतम बुद्ध नगर में, उत्तर प्रदेश का डिस्ट्रिक्ट है। गाजियाबाद जानते हैं ना, उसी को कहते हैं ये। बीसीसीआई के द्वारा इंडियन क्रिकेट टीम के लिए नया किट स्पॉन्सर किसे चुना गया है? ये कंपनी है Adidas. Which player has crossed the 600 run mark in a single IPL season for the third time? हम देख चुके हैं विराट कोहली। डेविड वार्नर, ये फिर से रिपीट हुआ है क्वेश्चन। नेक्स्ट आते हैं। हम्म, अगला है which one who won the gold medal in the men's long jump event at the International Jumping Meeting Athletics 2023? ये है Murali Sreeshankar. World number one player in the men's javelin throw ranking Neeraj Chopra रहे हैं। इन द इटालियन ओपन 2023 कौन से प्लेयर ने अपना पहला क्ले कोर्ट टाइटल जीता है? डेनिल मेदवेदेव ने। South Asian youth table tennis championship 2023 को होस्ट भारत के द्वारा किया गया। अंडर 19 बॉयज़ सिंगल्स में अंकुर भट्टाचार्य ने गोल्ड मेडल जीता है। Asian kabaddi championship South Korea में हुई। मार्शल आर्ट को ऐड किया गया है थर्टी सेवन्थ नेशनल गेम्स में। आ, कौन सी मार्शल आर्ट है? ये गतका है। Who became the highest wicket taker in the history of IPL? Yuzvendra Chahal one thirty sorry one eighty four इनके द्वारा विकेट्स लिए गए। Rajasthan Royals Yashasvi Jaiswal holds the record for the fastest 50 in IPL history. तेरह बॉल्स में इन्होंने 50 रन अपने कंप्लीट किए अगेंस्ट के के आर।
कगिसो रबादा ये बने हैं fastest player to take 100 wickets in the Indian Premier League. Chris Gayle holds the individual scoring record including highest individual score in a match, मतलब छियासठ बॉल पे इन्होंने 175 रन्स बनाए थे और ये इंडिविजुअल हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर इन्हीं के पास है ये वाला खिताब। Who was honoured with the Laureus Sportsman of the Year award, Lionel Messi जीते हैं ये। World Sports Women of the Year award Shelly Ann Fraser Pryce Jamaica की प्लेयर हैं। World Breakthrough of the Year award Carlos Alcaraz जीते हैं। Madrid Open tennis trophy Carlos Alcaraz जीते। Miami F one Grand Prix Max Verstappen जीते हैं। Asian weight Asian weight lifting championship में बिंद्रानी देवी ने सिल्वर मेडल जीता है। Fastest player to reach five thousand run in the ODI Babar Azam बने हैं सत्तानवे इनिंग्स में। न्यूजीलैंड के किम कॉटन ये बनी है पहली महिला on field umpire in a full member men's T twenty international. Shaheen Afridi बने हैं youngest bowler to take two hundred T twenty wickets. Diamond League का टाइटल नीरज चोपड़ा ने जीता है। सात्विक साईराज रंकी रेड्डी, चिराग शेट्टी इन्होंने Swiss Open super 300 finals में डबल्स का खिताब जीता है। फिर नेक्स्ट है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का जीता महाराष्ट्र ने। Fifteenth men's hockey world cup Germany ने जीता है। Australia Australian Open 2023 singles title men's category Novak जोकोविच जीते हैं। वुमेन कैटेगरी में Aryna Sabalenka. ACC men's Premier Cup Nepal ने जीता। इलेवेंथ इंडियन वुमेन कौन बनी है to achieve international master title, ये है वंतिका अग्रवाल। चाइना के पहले male world chess champion Ding Liren हैं। Azerbaijan Grand Prix Sergio Perez ने जीता। मेराज अहमद खान गनेमत सेखोन इन्होंने कौन सा मेडल जीता है? I S S F shotgun world cup में इन दोनों ने गोल्ड मेडल जीता है। हाईएस्ट पेड एथलीट कौन है? क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं। Best foreign player in League One Lionel Messi रहे हैं। अभिनव शॉ और गौतमी भनोत कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं? शूटिंग से। सेकंड गोल्ड मेडल इनके द्वारा जीता गया ISSF world junior junior world cup in Germany. Siddharth Chaudhary संबंधित है शॉट पुट से और इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है in men's shot put event at the under twenty Asian athletics championship. ये चैंपियनशिप साउथ कोरिया में हुई। साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट हैं यून सुक योल और कैपिटल है Seoul. NSC Kawa women's volleyball challenge cup में इंडिया जीता है। काठमांडू में ये जो चैंपियनशिप है हुई थी चैलेंज कप और कजाकिस्तान को हराकर भारत जीता है। आईपीएल हम देख चुके हैं, इसको सीएसके जीता है। Asian Asian under twenty athletics championship ये आ, साउथ कोरिया में हुई जिसके बारे में भी हमने बात की। इंडिया के सुनील कुमार ने इसमें गोल्ड मेडल जीता था। Dhanush Srikanth ISSF junior world cup में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। 2023 world table tennis championship South Africa में हुई। पहला ओलंपिक स्पोर्ट्स वीक सिंगापुर में सेलिब्रेट किया गया, होस्ट किया गया। First football player to play 200 international matches Cristiano Ronaldo हैं। Hockey junior Asia cup champion बना इंडिया, ओमान में ये चैंपियनशिप हुई थी। Spanish Grand Prix Max Verstappen के द्वारा जीता गया।
टीम इंडिया की जर्सी स्पॉन्सर कौन है? Dream eleven. Nineteenth FIFA under seventeen world cup 2023 में इंडोनेशिया में हुआ। 2024 में under twenty women's world cup Colombia में होगा। Under seventeen women's world cup Dominica में। फीफा के प्रेसिडेंट हैं जियानी इन्फेंटिनो। झूलन गोस्वामी क्रिकेट से संबंधित हैं और एमसीसी की वर्ल्ड क्रिकेट कमेटी में तीन नए मेंबर शामिल हुए हैं, जिनमें से झूलन गोस्वामी भी एक है। झूलन गोस्वामी, हिदर नाइट और इयॉन मॉर्गन, ये तीन मेंबर्स को शामिल किया गया है। फ्रेंच ओपन 2023 में मेंस सिंगल्स टाइटल नोवाक जोकोविच और विमेंस सिंगल्स का टाइटल ईगा स्वाइतेक ने जीता है। अगला आ जाता है senior women's national football championship Tamil Nadu ने जीती है। कैनेडियन ग्रैंड प्रिक्स का टाइटल मैक्स वर्स्टैपन ने, और ये जीत इनकी हंड्रेड फार्मूला वन विन थी। Dhofar municipality men's junior Asia cup India ने जीता है। प्रमोद भगत ने कौन सा मेडल जीता है in Canada para badminton international में? तो इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 पंजाब यूनिवर्सिटी जीती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। अगर हम बात करें मेडल्स की तो टोटल 69 मेडल्स जीते हैं पंजाब यूनिवर्सिटी ने। कहाँ पर हुआ था ये खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स? हुए थे उत्तर प्रदेश में, लास्ट ईयर हुए थे कर्नाटका में, उससे पहले ओडिशा में। डेब्यू गेम इस साल कौन सा था? रोइंग था। मैस्कॉट जीतू बारासिंगा रखा गया। ओनली शूटिंग इवेंट जो है ये दिल्ली में हुआ था, बाकी सारे उत्तर प्रदेश में। ठीक है। Women's emerging Asia cup title India ने जीता अंडर 23 वुमेंस टीम ने, और रनर अप इसमें बांग्लादेश था और ये कप हुआ था हांगकांग में। Ninth Asian kabaddi championship India के द्वारा जीती गई, एट्थ टाइटल था भारत का, ईरान को हराकर जीता। पहला वुमेन्स कबड्डी लीग इनॉग्रेट किया गया दुबई में। उरुग्वे ने अपना पहला under twenty world cup title जीता है ओवर इटली, अर्जेंटीना में ये हुआ था। इंडिया ने कितने मेडल जीते हैं under seventeen Asian wrestling championship में? तो सात मेडल जीते, एक गोल्ड, तीन सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज मेडल। अंकुश ने इसमें गोल्ड मेडल जीता, एकमात्र खिलाड़ी थे। स्क्वैश वर्ल्ड कप चेन्नई में हुआ। नेक्स्ट है सुब्रतो ट्रॉफी, टेनिस की है ये, एंड्री मरे के द्वारा जीती गई, इंग्लैंड के हैं। FIH pro league India ने जीता है अर्जेंटीना को हराकर। Tenth senior national rugby championship जीती है ओडिशा ने महाराष्ट्र को हराकर। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप ऑस्ट्रेलिया के द्वारा जीती गई, इंडिया को हराकर। ऑस्ट्रेलिया बना है first men's team in world cricket to win an ICC world title in all three formats. T twenty, ODI और टेस्ट तीनों ही फॉर्मेट में जीतने वाली ये वर्ल्ड की पहली टीम ऐसी बनी है। इंडिया ने कौन सी कंट्री को हराकर वुमेंस जूनियर एशिया कप जीता है हॉकी का? तो कोरिया को हराकर जीता है इसमें, और इंडियन कैप्टन प्रीति इसमें प्लेयर ऑफ द मैच थी। Thirteenth hockey India junior men national championship Madhya Pradesh ने जीती है चंडीगढ़ को हराकर। वर्ल्ड स्क्वैश चैंपियनशिप इजिप्ट ने जीती। Inter intercontinental football cup का टाइटल जीता है इंडिया ने, लेबनान इसमें रनर अप है।
Women's volleyball challenge cup India ने जीता। दोहा डायमंड लीग नीरज चोपड़ा ने जीता। ला लीगा 2023 के चैंपियन एफसी बार्सिलोना। तेलंगाना के वुपला प्रणीत ये बने हैं eighty second grand master. ICC world cup Bharat में हुआ अक्टूबर से नवंबर में। ओपनिंग मैच हुआ था 5 अक्टूबर को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में और फाइनल मैच भी यहीं पर हुआ था। थर्ड इंडियन कौन बने हैं to claim 700 international wickets? Ravichandran Ashwin. Third Indian bowler ये बने हैं after Harbhajan Singh and Anil Kumble. Para athletics world championship France में हुई। इंडिया के निषाद कुमार ने सिल्वर मेडल जीता है पैरा एथलेटिक्स वर्ल्ड चैंपियनशिप में। फ्रांस में ये हुई थी, हमने देख लिया। 2024 में पैरालंपिक गेम्स होने वाले हैं रोम इटली में। Who became the first bowler to take wickets of both father and son in his test cricket? ये बने हैं आर अश्विन। फादर थे शिव नरीने चंद्रपॉल और उनके सन थे तेग नरीने चंद्रपॉल। दोनों के विकेट लेने वाले ये बने हैं पहले ऐसे bowler. Who will the Asian where will the Asian Games 2023 be organised? तो ये चाइना में हुए, हमें पता है। और वुमेंस टीम को लीड किया कैप्टन हरमनप्रीत कौर ने। Canada open super 500 title Lakshya Sen ने जीता है, उत्तराखंड के हैं। टेम्पर ओपन ओपन टाइटल 2023 फिनलैंड में हुआ, इसको सुमित नागल के द्वारा जीता गया। एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में इंडिया की रैंक है थर्ड, थाईलैंड में चैंपियनशिप हुई थी। ऑफिशियल मैस्कॉट इसका लॉर्ड हनुमान रखा गया था। विम्बल विम्बल्डन ओपन में women singles title Marketa Vondrousova ने जीता है, चेक रिपब्लिक की प्लेयर हैं, ऑन्स जेबोर को हराकर ये जीती हैं। मेन सिंगल्स टाइटल इसमें अल्काराज ने जीता है, नोवाक जोकोविच को हराकर। कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 का होस्ट कौन करने वाला था जिसने पुल आउट कर लिया है अब? तो ये है ऑस्ट्रेलिया। अजीत सिंह जेवलिन थ्रो से संबंधित हैं और पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में ये टॉप पर रहे हैं। नीरज चोपड़ा, देवेंद्र झाझड़िया, सुमित अंतिल, अनु रानी, ये सारे प्लेयर्स जेवलिन थ्रो से संबंधित हैं। Who became the first male archer to win a gold in recurve category at the youth world championship? ये बने हैं पार्थ सालुंखे, सतारा महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं। सात्विक साईराज रंकी रेड्डी किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? बैडमिंटन से, और ये फास्टेस्ट बैडमिंटन हिट इन्होंने की है by a male with a 565 kmph smash. Rudrankksh Khandelwal and Nihal Singh ये संबंधित है वर्ल्ड शूटिंग पैरा स्पोर्ट्स से। एशियन कबड्डी चैंपियनशिप में भारत जीता है, साउथ कोरिया में ये हुई थी। Lead sponsor of India's national cricket team Dream 11 है। अरुणा तंवर ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं ताइक्वांडो चैंपियनशिप में? तो इन्होंने 3 गोल्ड मेडल जीते हैं, 3 ताइक्वांडो चैंपियनशिप में। कौन कौन सी हैं? Australia open para taekwondo championship, president cup para taekwondo championship और Oceania para taekwondo championship. Australia में ये चैंपियनशिप हुई थी।
हरमेहर सिंह लाली एंड संजना सूद, ये संबंधित है शूटिंग से। ISSF junior world championship Korea में हुई और इसमें ये लोग भी भारत के लिए मेडल लेकर आए। Who has become the second pace bowler to take 600 wickets in test cricket? ये हैं Stuart Broad. England teammate James Anderson is the only other quick bowler to achieve the feat. Hockey India national women's championship Madhya Pradesh ने जीती है। Who became fourth Indian cricketer to play 500 international matches? Virat Kohli बने हैं after Sachin Tendulkar, M S Dhoni and Rahul Dravid. British Grand Prix Max Verstappen ने जीता है। इंडियन मेंस हॉकी टीम की पोजीशन फोर्थ है एफआईएच प्रो लीग में। पहले नंबर पर चैंपियन कौन है इसमें? नेदरलैंड, रनर अप है बेल्जियम। बेल्जियम में ही ये चैंपियनशिप हुई थी। 2023 मेंस हॉकी वर्ल्ड कप की होस्ट कंट्री है इंडिया। जर्मनी इसमें जीता, runner up Belgium. Fifth highest run scorer in international cricket हैं Virat Kohli. ICC player of the month award for June मिला है वनिंदु हसरंगा और एशले गार्डनर को। आईसीसी के द्वारा ये दिया जाता है। एशियन हॉकी चैंपियनशिप का मैस्कॉट क्या है? बोमन है। Tamil Nadu youth welfare and sports development minister Udhayanidhi Stalin के द्वारा ट्रॉफी और इस मैस्कॉट को अनवील किया गया था। चेन्नई में हमें एशियन हॉकी चैंपियनशिप देखने को मिली। Hungarian grand prix Max Verstappen ने जीता है। शुभंकर शर्मा रिलेटेड है गोल्फ से। मिनर्वा एकेडमी ने under 13 boys Gothia cup जीता है स्वीडन में। लाहिरू थिरिमाने कौन सी कंट्री के हैं जिन्होंने रिटायरमेंट अभी लिया है? श्रीलंका के हैं ये। क्रिकेट एशिया कप 2022 का विनर भी श्रीलंका ही था। ISSF junior shooting world cup championship 2023 China ने इसमें टॉप किया, इंडिया की पोजीशन सेकंड है। साउथ कोरिया में ये चैंपियनशिप हुई थी। अभिनव शॉ और कमलजीत दोनों ने दो गोल्ड मेडल जीते हैं इस चैंपियनशिप में। ACC men's emerging teams Asia cup Pakistan के द्वारा जीता गया इंडिया को हराकर। First man to take seven wickets in a T twenty international Malaysia, ये मलेशिया के सिमर सियाजरुल इजात इद्रुस बने हैं। Why are Nidhi and Ritika in the news? BCCI umpires panel में इनको शामिल किया गया है। बीसीसीआई के चेयरमैन है Roger Binny. Eighty third chess grand master Aditya Samant बने हैं। Which organization has declared that men's and women's teams competing in international events will receive equal prize money? ICC के द्वारा ये डिक्लेयर किया गया है कि मेन एंड वुमेन टीम सबको इक्वल प्राइज मनी दी जाएगी, समान कार्य के लिए समान वेतन। ठीक है। Which player became the first to win gold medal in athletics championship? ये है Neeraj Chopra, first ever Indian athlete to secure a gold medal इन्होंने जीता था और जेवलिन थ्रो में 88.17 मीटर का इनका थ्रो था। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप हंगरी में हुई। ICC ties up with which company for men's cricket world cup? Mastercard के साथ में आईसीसी ने टाई अप किया है। आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 इंडिया में हुआ। ब्रांड एम्बेसडर इसके थे शाहरुख खान। आईसीसी की स्थापना 1909 में होती है। हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है। चेयरमैन है ग्रेग बर्कले। राजनाथ सिंह ने कहाँ पर one thirty second Durand Cup inaugurate किया? कोकराझार, असम में। वेन्यू क्या है इसका? कोलकाता, गुवाहाटी और कोकराझार। बेंगलुरु एफसी इसमें जीती है, मुंबई सिटी एफसी को हराकर 2022 के फाइनल में ये जीती थी। ठीक है, इंग्लैंड पेसर स्टुअर्ट ब्रॉड ने अपना रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है। फिर रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स चाइना में देखने को मिले। एलेक्स हेल्स इंग्लैंड के प्लेयर हैं, इन्होंने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। और मोइन अली, ये भी इंग्लैंड के प्लेयर हैं, इन्होंने भी अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। प्रणीत कौर, ज्योति सुरेखा वेनम और अदिति स्वामी, ये संबंधित है आर्चरी से, तीनों ने गोल्ड मेडल जीता है वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप में, जर्मनी में चैंपियनशिप हुई थी। H S Prannoy Australian Open badminton में रनर अप बने हैं। चाइना के वेंग होंग यांग जीते थे, एच एस प्रणॉय इसमें रनर अप थे। Hockey India congratulated Indian men's hockey team goalkeeper Krishna B Pathak for earning his hundredth international cap. Fastest Indian bowler to take 50 wickets in T twenty international cricket बने हैं Kuldeep Yadav. Second Indian to reach the semifinals in FIDE World Cup R Praggnanandhaa हैं। फिडे वर्ल्ड कप हुआ था बाकू अजरबैजान में, मैग्नस कार्लसन इसमें जीते थे। पहले इंडियन जो पहुंचे थे सेमीफाइनल तक ये थे Viswanathan Anand. B W F world championship Denmark में हुई। प्रणॉय की, एच एस प्रणॉय की रैंक इसमें सेवेंथ है, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता। इंडिया ने जीते कुल एक गोल्ड, चार सिल्वर और नौ bronze medals. Indian women's blind cricket team ने जीता है गोल्ड मेडल ऑस्ट्रेलिया को हराकर I B S A world games में। कहाँ हुए थे ये? इंग्लैंड में। पाकिस्तान की मेन टीम ने गोल्ड मेडल जीता इंडिया को हराकर और वुमेन टीम भारत की जीती। F I S U world university games में भारत के द्वारा जीते गए 26 medals. F I S U world university games हुए कहाँ पर? चाइना में। भारत ने 11 गोल्ड, 5 सिल्वर और 10 ब्रॉन्ज मेडल जीते। टॉप किया चाइना ने, भारत की पोजीशन सेवन्थ थी। एशियन गेम्स में पार्टिसिपेट करने के लिए एथलीट्स को मोटिवेट करने के लिए स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने एक शॉर्ट फिल्म बनाई थी जिसका नाम था, जिसका टाइटल था हल्ला बोल। ICC women's player of the month award जुलाई के लिए एशले गार्डनर को मिला और मेन कैटेगरी में क्रिस वोक्स को मिला। Asian Champions Trophy hockey tournament India के द्वारा जीता गया, मलेशिया को हराकर चौथी बार भारत जीता है। At the Mayor Radhakrishnan stadium in Chennai. और टॉप स्कोरर इसमें थे Harmanpreet Singh. World badminton championship कहाँ पर हुई? कोपेनहेगन में, डेनमार्क की कैपिटल है। लास्ट ईयर जापान में हुई थी। Sixty ninth edition of the famous Nehru Trophy boat race ये कहाँ पर हुआ? पुन्नामदा लेक, अल्लापुजा डिस्ट्रिक्ट है केरला का, वहाँ पर ये लेक है, यहीं पर नेहरू ट्रॉफी बोट रेस होती है हर बार। पिनराई विजयन है सीएम केरला के और गवर्नर है Arif Mohammad Khan. Tilak Varma hit the most sixes at the age of twenty years और less in T twenty international.
फिर उसके बाद है मेंस हॉकी वर्ल्ड रैंकिंग में भारत की रैंक थर्ड है। अदिति स्वामी बनी है पहली Indian to clinch individual world title at world archery championship और ये चैंपियनशिप हुई कहाँ पर? बर्लिन, जर्मनी में। Under twenty world wrestling championship कहाँ पर हुई? जॉर्डन में, और यहाँ पर रेसलर हमारे मोहित कुमार जीते हैं। Antim Panghal is the only women to have won a gold medal at the under twenty world wrestling championship. England के फास्ट बॉलर हैं स्टीवन फिन, इन्होंने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। फिर पाकिस्तान के फास्ट बॉलर हैं वहब रियाज, इन्होंने भी अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है। इंडियन स्प्रिंटर है दुती चंद, इन पर चार साल का बैन लगाया गया है डोपिंग टेस्ट में फेल होने की वजह से। इंडिया की फास्टेस्ट फीमेल एथलीट हैं ये, ओडिशा से बिलोंग करती हैं। U E F A super cup 2023 Manchester City ने जीता है सेविला को हराकर। FIFA women's world cup start हुआ ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। नेक्स्ट दो हज़ार उन्नीस फीफा वुमेन वर्ल्ड कप देखें तो फ्रांस में हुआ था, चैंपियन उसमें यूएसए था, यूएसए का फोर्थ टाइटल था, रनरअप था नीदरलैंड और बेस्ट प्लेयर उसमें मेगॉन रेपिनो थे। बेल्जियम ग्रैंड प्रिक्स जीता है मैक्स वर्स्टापेन ने। खेलो इंडिया वुमेन्स लीग का नाम चेंज करके अस्मिता वुमेन्स लीग कर दिया गया। अस्मिता की फुल फॉर्म है achieving sports milestone by inspiring women through action. Jasprit Bumrah Ireland T twenty के लिए टीम इंडिया को लीड कर किया था इन्होंने। मनोज तिवारी ने अनाउंस किया अपना retirement from all forms of cricket. ये वेस्ट बंगाल में minister of state for sports and youth affairs बन गए, जिसकी वजह से फिर इन्होंने अपना इस्तीफा दिया, मतलब रिटायरमेंट अनाउंस किया। देवधर ट्रॉफी जीती साउथ जोन ने ईस्ट जोन को हराकर, नौवीं बार जीती है। विश्वनाथन आनंद को सरपास करके कौन से बन गए हैं top chess player in live world ranking? ये हैं D Gukesh. FIFA women FIFA women's world cup Spain के द्वारा जीता गया, इसका पहला टाइटल था। इंग्लैंड इसमें रनर अप था। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं Rahul Dravid. Global brand ambassador Infosys के द्वारा अपॉइंट किया गया इगा स्वाइतेक को। अनाहत सिंह ने गोल्ड मेडल जीता है under 17 Asian junior squash individual championship में। इंडियन रेसलर हैं प्रिया मलिक, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता under 20 world wrestling championship में, जॉर्डन में हुई थी ये। FIDE chess world cup Magnus Carlsen जीते इंडिया के आर प्रज्ञानंद को हराकर। Street child world cup Chennai के द्वारा चेन्नई में ये हुआ, ठीक है, for the first time. Italian Grand Prix Max Verstappen ने जीता है। डूरंड कप का टाइटल मोहन बागान ने जीता है ईस्ट बंगाल को हराकर। पहली team in Durand Cup history to win 17 titles. Which team won men's hockey five S Asia cup? ये है इंडिया, पाकिस्तान को हराकर जीती। ओमान में ये एशिया कप हुआ था। मेंस हॉकी टीम के कोच हैं क्रेग फुल्टन। हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट हैं दिलीप टिर्के। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के प्रेसिडेंट हैं तैयब इकराम, मकाऊ के हैं ये।
एशिया कप का title for the most number of times जीता है इंडिया ने आठ बार, श्रीलंका को हराकर अभी जीता। पाकिस्तान और श्रीलंका में ये हुआ था। 2022 में इसका चैंपियन श्रीलंका था, पाकिस्तान को हराकर ये बना था। यूएई में एशिया कप हुआ था। स्वराज ट्रैक्टर्स के ब्रांड एम्बेसडर हैं M S Dhoni. BCCI TV and digital media right पाँच साल के लिए वाईकॉम 18 के पास हैं। ICC men's cricket world cup के स्पॉन्सर, इसका स्पॉन्सर महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड है। Associate sponsor with Star Sports, brand ambassador Shahrukh Khan को बनाया गया था। इंडिया में ये कप हुआ था। First transgender women player to play in international cricket Danielle McGahey Australia की। एशियन टेबल टेनिस चैंपियनशिप ने इंडिया ने जीता है ब्रॉन्ज मेडल। कहाँ पर हुई थी ये चैंपियनशिप? साउथ कोरिया में। शरद कमल हमारे टेबल टेनिस प्लेयर हैं, इनको 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया था। First associate player to take 100 wickets Nattaya Boochatham है थाईलैंड की। विश्वनाथन आनंद को रिप्लेस करके हम देख चुके हैं डी गुकेश हैं। Women singles title of US Open जीता है कोको जियोफ ने और मेन सिंगल्स टाइटल नोवाक जोकोविच ने जीता है। सैफ अंडर 16 चैंपियनशिप इंडिया ने जीती बांग्लादेश को हराकर और सैफ चैंपियनशिप मेन वाली जो होती है वो भी इंडिया ने जीती कुवैत को हराकर। FIBA world cup of basketball Germany के द्वारा जीता गया सर्बिया को हराकर। फिलीपींस, जापान, इंडोनेशिया में ये वर्ल्ड कप हुआ था। मोइन अली इंग्लैंड के स्पिनर हैं और थर्ड बने हैं ये player to take 100 ODI wickets. Indonesia Masters badminton super 100 men's singles title जीता है किरण जॉर्ज ने। Fastest player to reach 13,000 ODI run Virat Kohli बने हैं। सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को इन्होंने तोड़ दिया है। सुब्रोतो कप फुटबॉल का टूर्नामेंट होता है, ये दिल्ली, गुड़गांव और बेंगलुरु में हुआ। सिमोना हालेप टेनिस प्लेयर हैं रोमानिया की, इन पर चार साल का बैन लगाया गया है। फास्टेस्ट इंडियन स्पिनर कौन है to reach 150 ODI wickets? Kuldeep Yadav हैं। एशियन गेम्स का मैस्कॉट है Chen Chen Kong Kong Lian Lian. Official sponsor of Indian contingent for Asian Games Amul था, चाइना में हुआ था ये एशियन गेम्स हुए थे। फिर नेक्स्ट है Indian flag bearer in opening ceremony Harmanpreet Singh और Lovlina Borgohain. Which country's women's cricket team won gold medal in Asian Games? India की टीम ने जीता। नीरज चोपड़ा ने सिल्वर मेडल जीता यूजीन डायमंड लीग में। Singapore Grand Prix Formula One Ferrari के ड्राइवर कार्लोस सेंज ने जीता है। कौन से क्रिकेटर ने लॉन्च किया एक नया ब्रांड डी नाइन स्पोर्ट्स? इसको दीपक चाहर के द्वारा लॉन्च किया गया। बिल्किस मीर कयाकिंग और केनोइंग से रिलेटेड हैं, सिंगापुर से बिलोंग करती हैं और इन्हें अपॉइंट किया गया था as the finishing chief जज at the Asian Games. Marco Bezzecchi, इन्होंने मोटो जीपी भारत जीता, इटली से बिलोंग करते हैं। Who became first team to hit three thousand sixes? ये बनी इंडिया।
अगला आ जाता है which country's cricket team created history with the highest ever T twenty international score of three fourteen. तो नेपाल है ये। नेपाल के Dipendra Singh Airee fastest half century इनके द्वारा बनाई गई जस्ट नाइन बॉल्स में। फिर नेपाली बैट्समैन है कुशल मल्ला, इन्होंने फास्टेस्ट सेंचुरी बनाई, एक सौ सैंतीस रन बनाए सिर्फ चौंतीस बॉल के अंदर। Who is the first Asian man to be nominated for the International Tennis Hall of Fame? ये है लिएंडर पेस। एशिया कप रिवाइज कर लेते हैं। यहाँ 30 अगस्त से 17 सितंबर के बीच में ये हुए थे। सिक्सटीन्थ एडिशन था, होस्ट पाकिस्तान और श्रीलंका में किया गया। चैंपियन इसमें इंडिया था जिसका ये एट्थ टाइटल था। रनर अप था श्रीलंका। एडमिनिस्ट्रेटर कौन था? Asian Cricket Council. Cricket format था one day international. Tournament format था robin, round robin and knockout. Participant छः कंट्रीज थी, तेरह मैचेस हुए थे। Player of the match final में मोहम्मद सिराज थे। Player of the series Kuldeep Yadav थे। सबसे ज़्यादा रन बनाए शुभमन गिल ने। सबसे ज़्यादा विकेट्स लिए मथीशा पथिराना ने। अब नेक्स्ट है एशियन गेम्स में कौन से पेयर ने mixed double mixed doubles pair ने गोल्ड मेडल जीता? ये हैं रोहन बोपन्ना और Rutuja Bhosle. Men's badminton team India की कौन सा मेडल जीता इसने एशियन गेम्स में? गोल्ड मेडल जीता, सॉरी सिल्वर मेडल जीता, गोल्ड जीता चाइना ने। सैफ अंडर नाइनटीन चैंपियनशिप इंडिया ने जीती पाकिस्तान को हराकर, नेपाल में ये चैंपियनशिप हुई थी। Iranian cup rest of India ने जीता सौराष्ट्र को हराकर, राजकोट में ये कप हुआ था। ग्लोबल एम्बेसडर आईसीसी के द्वारा किसे अपॉइंट किया गया फॉर ओडीआई वर्ल्ड कप? ये है सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर यंगेस्ट पर्सन है जिनको भारत रत्न में मिला था, पहले स्पोर्ट्स पर्सन है जिन्हें भारत रत्न में मिला था 2014 में। शाहरुख खान को brand ambassador ICC world cup का अपॉइंट किया गया था और global ambassador Sachin Tendulkar. First Indian कौन बनी है? First Indian women to win a javelin gold in Asian Games history Annu Rani है। Flag bearer in the closing ceremony of Asian Games P R Sreejesh थे। अब नेक्स्ट एशियन गेम 2026 में होंगे जापान में। एशियन गेम्स में इंडिया ने कितने मेडल जीते? 107, 28 गोल्ड, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज मेडल्स। एशियाड के नाम से भी जानते हैं एशियन गेम्स को। मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट है ये, हर चार साल में एक बार होता है। और पहली बार 1951 में एशियन गेम्स हुए थे नई दिल्ली में, ठीक है। उसके बाद भारत ने एक बार और होस्ट किया है 1982 में। अभी 2022 के एशियन गेम्स थे जो 2023 में हुए हैं चाइना में। मैस्कॉट था चेन चेन कॉन्ग कॉन्ग लियान लियान। 2026 में होंगे जापान में। अब नेक्स्ट है एशियन गेम में पहली इंडियन वुमेन जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता कमलजीत संधू थी। First Indian women wrestling to wrestler to win a gold medal in Asian Games Vinesh Phogat थी। Which duo is number one duo in B W F ranking? ये है सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी। एशियन गेम्स में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था और इनको अभी मिला है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। 2028 लॉस एंजलिस ओलंपिक में कौन सा गेम शामिल होने वाला है? ये है क्रिकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में शामिल किया जाएगा।
पेरिस ओलंपिक 1900 में, 1900 में जो हुआ था उस टाइम लास्ट टाइम क्रिकेट खेला गया था ओलंपिक्स के अंदर, उसके बाद से बंद हो गया। पवन सहरावत कबड्डी से संबंधित हैं, ठीक है, मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर बने हैं ये, तेलुगु टाइटंस की तरफ से खेलते हैं। Most expensive foreign player ever हैं मोहम्मद रज़ा शदलोई चियाने, पुनेरी पल्टन की तरफ से खेलते हैं। Most sixes in international cricket Rohit Sharma ने लगाए हैं, क्रिस गेल को के रिकॉर्ड को तोड़ते हुए। Eleventh edition of Sultan Johor cup ये मलेशिया में हुआ। Twenty twenty three men's athlete of the year award के लिए नॉमिनेट किया गया था नीरज चोपड़ा को। ICC men's player of the month award सितंबर के लिए शुभमन गिल को मिला। वुमेन कैटेगरी में चामारी अथापथतु को, ये श्रीलंकन प्लेयर हैं। लॉरियस एम्बेसडर बने हैं नीरज चोपड़ा, युवराज सिंह 2017 में इनको सम्मानित किया गया था इससे। Hockey women's Asian champions trophy का मैस्कॉट है Juhi, inspired by the popular elephant at Betla national park. Jharkhand के सीएम हैं श्री हेमंत सोरेन, इन्हीं के द्वारा इस मैस्कॉट को अनवेल किया गया था। नेक्स्ट है कौन सी टीम के फॉर्मर कैप्टन एलिस्टर कुक ने अनाउंस किया अपना रिटायरमेंट, ये है इंग्लैंड के। इंडियन बैट्समैन, पहले इंडियन बैट्समैन कौन बने हैं to hit 300 sixes in ODI cricket history, ये है रोहित शर्मा। uh, कौन सी टीम टॉप पर है in both women and men category hockey, Madhya Pradesh. Runner up था इसमें Chhattisgarh, Chhattisgarh hockey. Snow skiing event organise किया गया कहाँ पर, जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में। Fourth Asian para games China में हुए। Which team created history by smashing the highest over T twenty total by any Indian cricket team, ये है पंजाब। आंध्र प्रदेश के अगेंस्ट दो सौ पचहत्तर रन छः ओवर पर सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में बनाए गए इसके द्वारा, पंजाब के द्वारा। How many crore will India spend to promote sports in next next five years, तो तीन हज़ार करोड़ रुपए भारत के द्वारा स्पेंड किए जाएंगे स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए। World cadet chess championship Egypt में देखने को मिली, thirty seventh edition of national games ये गोवा में हुए। नेशनल आर्चरी चैम्पियनशिप अयोध्या में हुई बाय सीएम योगी आदित्यनाथ, इसको इनॉग्रेट किया गया। Under nineteen girls national chess championship Shubhi Gupta के द्वारा जीती गई अहमदाबाद गुजरात में। Abu Dhabi masters badminton twenty twenty three women's singles title Unnati Hooda ने जीता है। रियान पराग रिलेटेड हैं क्रिकेट से, छः कंजिक्यूटिव हाफ सेंचुरीज इन्होंने अपनी कंप्लीट की हैं। Women's F I H hockey Olympic qualifier Ranchi में भारत में इसको होस्ट किया गया। Fastest athlete of the thirty seventh national game V K Elakkiyadasan बने हैं तमिलनाडु के हंड्रेड मीटर रेस में। एस एस स्नेहा कर्नाटका की हैं, ये fastest athlete of the thirty seventh national games हैं। Who has been made the new head coach of the Indian women's cricket team, ये है Amol Muzumdar. Fastest century in ODI world cup history Australia के ग्लेन मैक्सवेल ने लगाई है फोर्टी बॉल्स पर। एशियन पैरा गेम्स में men's high jump T sixty three event में गोल्ड मेडल जीता है शैलेश कुमार ने। एशियन पैरा गेम्स में मेंस डिस्कस थ्रो में गोल्ड मेडल जीता है नीरज यादव ने। Flag bearer at the opening ceremony एशियन पैरा गेम्स में? ये थे पारुल पवार, पारुल परमार और अमित सरोहा। शीतल देवी संबंधित है आर्चरी से, पहली Indian women to win two gold medals. कहाँ पर हुई ये पैरा गेम्स कहाँ पर हुए? हांगझो चाइना में, फोर्थ एडिशन था। मोटो था इसका hearts meet dreams shine. Mascot Fei Fei divine bird से इंस्पायर था ये कैरेक्टर। हर चार साल में एक बार होते हैं पैरा गेम्स भी। टॉर्च लाइटर थे जू जियालिन। इंडिया की पोजीशन इसमें पांचवी रही। टोटल मेडल भारत ने जीते 111, जिसमें 29 gold, 31 silver, 51 bronze medals थे। Opening flag bearer Parul Parmar badminton player हैं और Amit Saroha discus throw and club throw player हैं। Fastest fast bowler to take 100 wickets in ODI cricket बने हैं पाकिस्तान के Shaheen Afridi. Fifty first ODI match में इन्होंने अपने 100 विकेट कंप्लीट किए। और 2034 men's FIFA world cup Saudi Arabia में होगा। 2026 का कनाडा, मैक्सिको और यूएस में, 2030 का स्पेन, पोर्तुगल और उरुग्वे में। इंग्लैंड के प्लेयर हैं डेविड विली, इन्होंने रिटायरमेंट अपनी अनाउंस की है। फिर कौन बने हैं इंडिया के most successful bowler in world cup? ये हैं मोहम्मद शमी। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी पंजाब ने जीती पहली बार बड़ौदा को हराकर। अनमोल प्रीत सिंह बने हैं पहले cricketer to score a century in the final of Syed Mushtaq Ali trophy. India women's hockey team की रैंकिंग क्या है? एफआईएच वर्ल्ड रैंकिंग में सिक्स्थ है। फिडे ग्रैंड स्विस ओपन में टॉप पर कौन सी कंट्री है? तो इंडिया है। आर्चर दीपिका कुमारी ने दो गोल्ड मेडल जीते हैं और एक सिल्वर मेडल जीता है at the thirty seventh national game. Goa में ये गेम्स हुए, मैस्कॉट था इसका मोगा। मेग लेनिन ऑस्ट्रेलिया की कैप्टन है, रिटायरमेंट इन्होंने अपना लिया है। शुभमन गिल ने बाबर आजम को ओवरटेक किया है to become number one batter according to the recent ICC ODI ranking. Spanish women's open 2023 golf का टूर्नामेंट है, अदिति अशोक के द्वारा जीता गया। 111वां डेविस कप टेनिस का होता है ये डेविस कप, ये टाइटल जीता है इटली ने। ATP finals title men's singles में नोवाक जोकोविच ने और वुमेन्स सिंगल्स में इगा स्वाइतेक ने जीता है, इटली में ये टाइटल हुआ था। Sixteenth world wushu championship USA में हुई, थीम इसकी रखी गई सोलिडारिटी पीस फ्रेंडशिप, इसमें टॉप किया चाइना ने। Eleventh edition of Sultan of Johor cup Germany के द्वारा जीता गया, मलेशिया में ये कप हुआ था। नेक्स्ट आता है अल्टीमेट खो खो सीजन टू किसके द्वारा होस्ट किया गया? उड़ीसा के द्वारा। First Indian shooter to win a medal in 25 metre rapid fire at ISSF world cup final Anish Bhanwala बने हैं। Billiards championship for record twenty six time Pankaj Advani जीते हैं। जयपुर वैक्स म्यूजियम में किसका वैक्स स्टैचू अनवील किया गया है? विराट कोहली का। फिर नेक्स्ट देखते हैं सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को किसने तोड़ा है for most centuries in an ODI? Virat Kohli ने तोड़ा है, पचास सेंचुरी इनकी कंप्लीट हो गई हैं और फिफ्टियथ सेंचुरी न्यूजीलैंड के अगेंस्ट खेलते हुए हुई थी। आईसीसी ने क्रिकेट बोर्ड ऑफ श्रीलंका की मेंबरशिप को सस्पेंड कर दिया था। 2027 cricket world cup South Africa, Zimbabwe और नामीबिया में होगा। इंडिया ने गोल्ड मेडल जीता है in the Jharkhand women's Asian championship 2023।
नेक्स्ट अब आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 की बात कर लेते हैं। विनर कौन रहा? ऑस्ट्रेलिया। रनर अप था इसमें Bharat. Player of the match Travis Head थे। Player of the tournament Virat Kohli थे। सबसे ज़्यादा रन विराट कोहली ने बनाए 765 रन। मोस्ट विकेट लिए मोहम्मद शमी ने 24 विकेट्स। मैस्कॉट क्या था इसमें? टोंक और ब्लेज। ऑफिशियल थीम सॉन्ग था इसका दिल जश्न बोले। क्वालिफिकेशन में जब क्वालिफायर होता है ना, सारी टीम्स को सेलेक्ट किया जाता है, वेस्ट इंडीज़ ने मिस आउट कर दिया था। पहली बार हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ। ओल्डेस्ट प्लेयर इसमें थे वेस्ली बेरेसी, नीदरलैंड के प्लेयर थे, 39 ईयर्स ऑफ एज इनकी थी। यंगेस्ट प्लेयर थे इसमें नूर अहमद, अफगानिस्तान के 18 साल के। First cricketer in an international matches to be timed out Angelo Mathews थे। Who became rapid fire national champion, Rajasthan के अभिनव चौधरी हैं ये, 25 metre rapid fire. Sixty six national shooting championship के दौरान ये चैम्पियन बने थे। भोपाल एमपी में चैम्पियनशिप हुई थी। Who became India's eighty fourth grand master, ये हैं वैशाली रमेश बाबू। आर प्रज्ञानंद की बहन है, ये सिस्टर है। इंडिया की थर्ड फीमेल ग्रैंड मास्टर बनी है और ये पहली भाई बहन की जोड़ी है जो कि ग्रैंड मास्टर्स बने हैं भारत के। Who has become the fastest Indian to score 4000 runs in men's T twenty cricket, ये है ऋतुराज गायकवाड़। अगला आ जाता है thirty fifth Jimmy George award, ये किसको मिला है? ओलंपियन मुर, मुरली श्रीशंकर को। लॉन्ग जंप में सिल्वर मेडलिस्ट हैं कॉमनवेल्थ गेम्स और एशियन गेम्स दोनों में। Time magazine athlete of the year Lionel Messi हैं। World number one T twenty bowler Ravi Bishnoi हैं। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट नौ विकेट्स इन्होंने लिए हैं फाइव गेम्स में। ठीक है, फिर नंबर वन कौन रहे हैं एटीपी रैंकिंग में? ये है नोवाक जोकोविच, twenty four time grand slam champion रह चुके हैं। ICC player of the month November के लिए ट्रेविस हेड हैं। विमेन कैटेगरी में नाहिदा अख्तर बांग्लादेश की। FIH player of the year award India के हार्दिक सिंह को मिला है। सविता ने जीता है 2023 FIH player of the year and FIH goalkeeper of the year award. BCCI के द्वारा अर्जुन अवार्ड के लिए रिकमेंड किया गया था मोहम्मद शमी को और इनको मिला भी है 2023 का अर्जुन अवार्ड। फिर उसके बाद मुंबई इंडियंस के कैप्टन कौन बनाए गए हैं? हार्दिक पांड्या, अब 2024 के लिए रोहित शर्मा को रिप्लेस करके इनको बनाया गया है। Eighth bowler in the world to take 500 or more wickets in test cricket, ये बने हैं ऑस्ट्रेलिया के Nathan Lyon. Most expensive selling player in IPL history Australia के मिचेल स्टार्क हैं। फिर विजय हज़ारे ट्रॉफी कौन सी टीम ने जीती है? इसे रणजी वनडे ट्रॉफी के नाम से भी जानते हैं, हरियाणा के द्वारा जीती गई है राजस्थान को हराकर। विजय हज़ारे ट्रॉफी 2022 में सौराष्ट्र ने जीती थी। नेक्स्ट आता है अंडर 19 एशिया कप 2023 होस्ट हुआ, होस्ट किया गया यूएई में और ये टाइटल जीता बांग्लादेश ने। रनर अप था इसमें यूएई।
First Khelo India para games में सबसे ज़्यादा मेडल्स जीते हरियाणा ने, टोटल 105 मेडल्स। सेकंड प्लेस इसमें यूपी की रही। फर्स्ट खेलो इंडिया पैरा गेम्स हुए कहाँ पर? नई दिल्ली में। मैस्कॉट था उज्ज्वला। नेशनल स्पोर्ट्स डे होता है 29 अगस्त को। Sixth Khelo India youth games organise किए जाएंगे 2024 में चेन्नई तमिलनाडु में। Chennai grand master chess championship का टाइटल डी गुकेश के द्वारा जीता गया। फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड चेन्नई में हुआ था। मैस्कॉट था इसका थम्बी। अगला है फोर्टी सेवेंथ चेस ओलंपियाड 2028 में होगा अबू धाबी में। In who has become the Indian batsman who has scored the most runs in the World Test Championship? ये हैं विराट कोहली। अब नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर एक लिस्ट स्पोर्ट्स टूर्नामेंट और चैंपियंस की। तो fifteenth men's hockey world cup का टाइटल जर्मनी ने जीता है। Best men FIFA player of the year Lionel Messi हैं। BBC Indian sports man sports women of the year 2022 के लिए Mirabai Chanu. Best women FIFA player of the year Alexia Putellas हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2022 के लिए शरद कमल को मिला। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 महाराष्ट्र ने जीता। फीफा वर्ल्ड कप अर्जेंटीना ने, रणजी ट्रॉफी सौराष्ट्र ने, विजय हजारे ट्रॉफी 2022 की सौराष्ट्र ने जीती। आईपीएल 2022 गुजरात टाइटंस, 2023 का सीएसके ने। दुलीप ट्रॉफी वेस्ट जोन ने। ICC men's T twenty world cup 2022 का इंग्लैंड ने। Pro kabaddi league Jaipur pink panther. Australian open Novak जोकोविच और एरिना सबलेंका। बीसीसीआई ने अपना ऑफिशियल पार्टनर किसे बनाया है for the upcoming IPL edition? ये है herbal life. CMJ spirit of cricket award Asif Sheikh को मिला। Fourth Asian kho kho championship Assam में हुई थी, मेंस और वुमेन्स। अपकमिंग स्पोर्ट्स इवेंट्स देख लेते हैं। फीफा 2026 में कनाडा, मैक्सिको, यूएस में होगा। FIFA women's world cup Australia और न्यूजीलैंड में हुआ। 2026 में एशियन गेम्स होंगे जापान में। समर ओलंपिक 2024 में फ्रांस में। विंटर ओलंपिक 2026 में इटली में। Men's ICC world cup Bharat में हुआ। 2026 में men's FIH hockey world cup Belgium और नीदरलैंड्स में होगा। वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप उज्बेकिस्तान में हुआ और वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप डेनमार्क में हुआ 2023 में। यहाँ पर 2023 मेंस हॉकी वर्ल्ड कप की बात कर लेते हैं। भारत में हुआ था ये वर्ल्ड कप। मैस्कॉट था इसका ओली टर्टल। फिफ्टींथ एडिशन था। कहाँ पर हुआ ये? कलिंगा स्टेडियम और बिरसा मुंडा इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम में। चैंपियन था इसमें जर्मनी, रनर अप था बेल्जियम, थर्ड प्लेस रही नीदरलैंड्स की। टॉप स्कोरर थे जेरमी हेवर्ड, बेस्ट प्लेयर थे निकलस वेलन और बेस्ट गोलकीपर थे विंसेंट वैनिश। आईपीएल 2023 की बात यहाँ पर कर लेते हैं। सिक्सटीन्थ एडिशन था, दस टीम्स ने भाग लिया। नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में फाइनल मैच खेला गया। सीएसके चैंपियन था जिसका ये पांचवा टाइटल था। रनर अप था गुजरात टाइटंस, ऑरेंज कैप मिली शुभमन गिल को।
पर्पल कैप मिली मोहम्मद शमी को। Most valuable player Shubman Gill, emerging player award Yashasvi Jaiswal को मिला। Player of the match, final match जो था उसमें प्लेयर ऑफ द मैच रहे डेवॉन कॉनवॉय, सीएसके की तरफ से खेलते हैं और स्पॉन्सरशिप टाटा के पास थी आईपीएल 2023 की। और इसी के साथ फाइनली हमारा ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है, रिवीजन हमारा समाप्त होता है। इसकी पीडीएफ तो आप लोगों को मिल ही गई होगी, पेड ग्रुप में नहीं मिली है तो मिल जाएगी। पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए। All the best for all your exams. Thank you so much for watching. जय हिंद।